क्लासेस फिर से शुरू हो जाएंगी। तमाम कोरोना गाइडलाइंस को फॉलो करने के लिए वहां पर लोगों को कहा जा रहा है। वहीं Ludhiana Punjab roadways Punbus contract workers union के प्रधान भगत सिंह ने ट्रांसपोर्ट माफिया पर आरोप लगाया है कि वे लोग बस स्टैंड के बाहर से सवारियों को बिठाते हैं। प्रधान का आरोप है कि ना तो उनके पास परमिट है और ना ही उनकी तरफ से टैक्स भरा जा रहा है। वे लोग सवारियों से किराया भी सरकारी रेट से ज्यादा वसूल रहे हैं। उनके खिलाफ पनबस कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स यूनियन की तरफ से धरना प्रदर्शन दिया जा रहा है और मांग की जा रही है कि सरकारी ट्रांसपोर्ट की बसों को पहल दी जाए और इस ट्रांसफर माफिया पर लगाम लगाई जाए।
आज हम बड़ा लंबे समय से सरकार के मांग कर रहे थे कि जो ट्रांसपोर्ट माफिया बस स्टैंड के बाहर से चल रहा है उसको बंद किया जाए, पर बार बार हमको रोष प्रदर्शन करने पड़ रहे हैं। आज हम बस स्टैंड में रोष रैली कर रहे हैं। पंजाब रोडवेज, पनबस और पी आर टी सी के मुलाजिम एक मंच से इकट्ठे होकर कि ये ट्रांसपोर्ट माफिया उसको बंद किया जाए और सरकार की बसों को पहल दी जाए, जो आउट ऑफ स्टेट चल रही है तो उसमें सवारी को बैठा के भेजा जाए ताकि सरकार का खजाना भरा जा सके। जो बाहर से ट्रांसपोर्ट माफिया चलता वो बिल्कुल नजायज तरीके से चलता, ना कोई टैक्स देता, ना कोई उनको परमिट है उनके पास। वो बिल्कुल लोगों से जो सरकारी किराया उससे दस दस गुना एक्स्ट्रा किराया लेके उनसे लूट कर रहा है। हम सरकार से चाहते हैं कि जो बाहर वाला ट्रांसपोर्ट माफिया वो बंद किया जाए। सरकार की जो बसें हैं, पंजाब रोडवेज, पनबस की, पी आर टी सी की बसें हैं, उनको पहल के आधार से चलाया जाए तो उनमें सवारी को बैठा के भेजा जाए, तभी उनका जो सरकार का खजाना।